Hello my dear students, my name is Alisha and I welcome you to Success Blueprints. Last video में हमने देखा था कि कैसे एमपी का फॉर्मेशन हुआ था, फॉर्मेशन से पहले उसका क्या स्टेटस था, फॉर्मेशन के बाद उसका क्या स्टेटस था, एंड आफ्टर रीऑर्गेनाइजेशन कैसे वो छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में सेपरेट हो गया। ऑल्सो हमने देखा था कि जब हम 2020 की बात करते हैं तो इस पर्टिकुलर ईयर में उसका क्या स्टेटस है, कितने divisions हैं, कितनी districts हैं, ये चीजें हमने उस दिन देखी थी। आज के वीडियो में हम उन्हीं divisions और districts को इलेबोरेटली पढ़ने वाले हैं। हम देखेंगे कि कितने divisions हैं, कितनी districts हैं, कौन सा सबसे बड़ा डिवीजन है, कौन सा स्मॉलेस्ट है। So without wasting any time, let's get started. Okay students, so today's uh, session is about division and districts of Madhya Pradesh. तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि डिवीजन होता क्या है। किसी भी कंट्री को या state को एक जिसे बोलना चाहिए पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है फॉर बेटर एडमिनिस्ट्रेशन। एडमिनिस्ट्रेशन से यहाँ मेरा मतलब है सारी फंक्शनैलिटीज़, सारी डिसीजन मेकिंग वो उस state में डिवीजन वाइज ली जाती है। किस तरीके से कौन सा इवेंट होना है, किस एरिया में किस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, वो सारी चीज़ें देखी जाती हैं डिवीजन वाइज। जब हम डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो उन डिवीजन को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करके एज अ सब यूनिट जो है बनाया जाता है, जिन्हें हम डिस्ट्रिक्ट कहते हैं। इसका मैं एक बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल देती हूँ। मान लीजिए कि कोई एक एरिया है किसी भी सिटी का और उस एरिया को हमने डिवाइड कर दिया है इन वेरियस कॉलोनीज। ठीक है, अब हर एक कॉलोनी की कुछ अलग शॉप्स हैं, कुछ अलग मार्केट्स हैं, तो वो क्या हो जाएगा, वो अलग-अलग कॉलोनीज जो हैं वहाँ पे वो पीपल जो वहाँ रहते हैं, जो वहाँ पे रिसाइड करते हैं, वो जाएंगे, अपना काम करेंगे एंड अल्टीमेटली उनका जो भी प्रोसेस है वो उस एरिया से हो जाएगा। तो ये क्या हुआ, जो एरिया आपने पूरा लिया था that was a division, जो छोटी-छोटी कॉलोनीज वहाँ बनी that is your districts. I hope कि ये क्लियर होगा। एमपी में आपके टेन divisions होते हैं। चंबल होता है, ग्वालियर होता है, भोपाल होता है, इंदौर डिवीजन है, उज्जैन डिवीजन है, रीवा डिवीजन है, नर्मदापुरम है, जबलपुर है, सागर डिवीजन है और शहडोल डिवीजन है। अब हम इनको थ्रू मैप्स देखते हैं तो आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। देखिए, ये जो लाइट ब्लू कलर का है ये आपका चंबल डिवीजन है, जो ग्रीन है that is your Gwalior division, light blue here is your Ujjain division, जो बीच में लाइट पर्पल दिख रहा है this is your Bhopal division, dark purple is your Sagar division, grey वाला रीवा डिवीजन है, orange is your Shahdol division, Yellow is your Jabalpur division, red one is your Narmadapuram division, pink one is your Indore division. तो इस तरीके से आप मैप के थ्रू देख सकते हैं कि कैसे अलग-अलग डिवीजन में, अ, में एक अपनी state को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है for better functioning, better administration. Also आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि हर एक डिवीजन में, अ, काफ़ी districts बनाए गए हैं। तो इन्हीं districts के बारे में हम, हम पढ़ते हैं डिटेल में। सो, अम, पहला जो हमारा डिवीजन है वो है चंबल डिवीजन। अब चंबल डिवीजन की अगर मैं बात करती हूँ तो आप देख सकते हैं कि उसमें ये तीन districts आती हैं, लेकिन इनमें से किसी का भी नाम चंबल नहीं है। चंबल बेसिकली एक रिवर है जो फ्लो करती है मध्य प्रदेश में और यहाँ पे वो बहुत प्रोमिनेंटली फ्लो करती है, इसलिए इस डिवीजन का नाम चंबल डिवीजन रख दिया गया है। हम ये देख कह सकते हैं कि, अ, ये जो चंबल डिवीजन है this is the crown of Madhya Pradesh, क्योंकि ये नॉर्थन, नॉर्दर्न मोस्ट डिवीजन है हमारा। इसमें भिंड आता है, मुरैना आता है और श्योपुर आता है, ये तीन डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे आते हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है that is in Morena. हर एक डिवीजन का एक हेडक्वार्टर है जहाँ से, अम, मेजर, अ, जो डिसीजंस हैं वो फ्लो करते हैं और जो मेजर फंक्शनिंग है वो भी वहीं से होती है। ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव, अ, जो आपके पर्पस हैं वो वहाँ से सॉल्व होते हैं, वो है यहाँ पे मुरैना। नेक्स्ट जो हमारा डिवीजन है वो है ग्वालियर डिवीजन। ग्वालियर डिवीजन की अगर मैं बात करती हूँ तो ग्वालियर डिवीजन में आपकी पाँच districts आती हैं। कौन कौन सी? ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया, गुना और अशोकनगर। ये पाँच डिस्ट्रिक्ट को मिला के बनता है आपका ग्वालियर डिवीजन। हम मैप के थ्रू देख लेते हैं। सबसे, अ, यहाँ पे सबसे मिडिल में है आपका ग्वालियर डिवीजन, उसके बाद यहाँ दतिया है, उसके नीचे शिवपुरी आ रहा है, शिवपुरी के बाद गुना है एंड यहाँ पे है अशोकनगर। ऐसे करके इन पाँच, अ, यूनिट्स, पाँच districts के साथ आपका ग्वालियर डिवीजन रेडी होता है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है ग्वालियर में। Then आता है आपका Bhopal division. Bhopal is the capital of Madhya Pradesh. हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि किस तरीके से भोपाल को एक पार्ट बनाया गया था, अ, बिफोर फॉर्मेशन ऑफ एमपी, और जब एमपी फॉर्म हुआ था तो वो एक डिस्ट्रिक्ट था ही नहीं, वो सीहोर डिस्ट्रिक्ट का पार्ट हुआ करता था, तहसील हुआ करता था एंड इवेंचुअली फिर उसको, अ, एक, अ, कैपिटल, अ, की पोजीशन दी गई, जबकि वो एक, अ, डिस्ट्रिक्ट भी नहीं था। लेटर ऑन उसको डिस्ट्रिक्ट में कन्वर्ट करा गया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो मिडिल रेड पोर्शन है ये रेड वाला पोर्शन जो है, एक सेकेंड, ये जो रेड वाला पोर्शन है this is your Bhopal, ये yellow is your Sehore, green one is Raisen, light blue is your Vidisha and the green one is again the Rajgarh. इस तरीके से ये पाँच डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो बन मिलके भोपाल डिवीजन बनती है। भोपाल डिवीजन का जो हेडक्वार्टर है वो भोपाल में हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट डिवीजन है इंदौर। इंदौर डिवीजन जो है उसमें एट डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं, तो आप ये समझ सकते हैं this is one of the division जिसमें सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इसकी uh, जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो हैं इंदौर, धार, अलीराजपुर, झाबुआ, खरगोन जिसे हम ईस्टर्न निमाड़ भी कहते हैं, खंडवा जिसे वेस्टर्न निमाड़ कहते हैं, बुरहानपुर एंड बड़वानी। झाबुआ जो है वो ग्रीन वाला है, Dhar is yellow, Alirajpur is your light blue, Indore is your red, then there is Barwani, Khargone, Khandwa and Burhanpur. अब इंदौर डिवीजन का इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि ये बिगेस्ट डिवीजन है in terms of population. Area wise ये सबसे ज़्यादा बड़ा नहीं है, पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इंदौर में है। इंदौर को हम मिनी मुंबई भी कहते हैं क्योंकि अगर हम डेवलपमेंट के तौर पे देखें तो Indore is one of the most developed cities of Madhya Pradesh. इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका इंदौर में ही है। Then Ujjain division में भी सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं। सेवन में आता है उज्जैन, रतलाम, नीमच, मंदसौर, आगर मालवा, शाजापुर और देवास। अब इसमें हमें ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको कई चीज़ें याद आ रही होंगी। जैसे हमने देखा था कि जब फॉर्मेशन हो रहा था एमपी का तो मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में से सुनैल टप्पा जो भानपुर तहसील में हुआ करता था मंदसौर की, उसको लेकर राजस्थान को दिया गया था, है ना। I hope आपको याद आ रहा होगा। तो ये यहाँ पे हम मैप के थ्रू देखते हैं। This is Neemuch, ये मंदसौर है, आगर मालवा है, रतलाम है, ऑरेंज वाला उज्जैन है, शाजापुर है एंड देवास है। इसका हेडक्वार्टर उज्जैन में है। Ratlam is very very famous in the whole state क्योंकि रतलाम का जो नमकीन होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छा कहा जाता है और बहुत ही फेमस है रतलाम फॉर नमकीन। Then next division is your Rewa division. Rewa division की जब मैं बात करती हूँ तो रीवा में अब जो है वो चार आपकी डिस्ट्रिक्ट्स आती हैं। एक है रीवा इटसेल्फ, then Satna है, सीधी है और सिंगरौली है। इसका हेडक्वार्टर रीवा में है। अब जो चीज़ हमें यहाँ ध्यान रखनी है वो ये है कि रीवा डिवीजन के में पहले सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हुआ करती थी। शहडोल, डिवीज़न जब बना है उस टाइम पे आपका जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो इसमें से लेकर शहडोल डिवीज़न में बनाई गई है। पहले शहडोल, उमरिया और अनूपपुर तीनों इसी डिवीज़न में आते थे। नेक्स्ट है नर्मदापुरम डिवीज़न। इसमें तीन डिस्ट्रिक्ट्स आपकी आती हैं, जो है होशंगाबाद। आपको बहुत छोटा दिख रहा है बट I guess आपको दिख रहा होगा। The red one is Hoshangabad, the green one is Harda, the yellow one is Betul. इसका हेडक्वार्टर जो है वो होशंगाबाद में है। एंड जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि पहले इसका जो डिवीज़न था उसका नाम होशंगाबाद डिवीज़न था, जिसको बाद में नर्मदापुरम डिवीज़न जो है उस नाम से चेंज कर दिया गया। उस टाइम पे जो बैतूल था वो इसका पार्ट नहीं हुआ करता था। जब इसे नर्मदापुरम डिक्लेयर किया गया इन अगस्त 2008, तब बैतूल को इसका एक पार्ट बनाया गया है। जबलपुर डिवीज़न की जब मैं बात करती हूँ तो हमने एक चीज़ ये देखी थी कि जो इंदौर है वो था सबसे ज़्यादा बड़ा division in terms of population. लेकिन जब हम एरिया के हिसाब से बात करते हैं तो एरिया के एरिया वाइज सबसे जो बड़ा डिवीज़न है वो जबलपुर डिवीज़न है। अगेन इसमें भी एट डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो हम मैप के थ्रू देखते हैं। सबसे पहला है आपका जबलपुर, then Katni है, डिंडोरी है, मंडला है, बालाघाट है, सिवनी है, छिंदवाड़ा है और नरसिंहपुर है। इसका हेडक्वार्टर जो है जबलपुर में ही है। और डिंडोरी जो है वो 2012 में जबलपुर में शिफ्ट किया गया है। पहले डिंडोरी जो है वो शहडोल डिवीज़न का पार्ट बनाया गया था इन 2008, फिर डिंडोरी को जबलपुर का पार्ट बना दिया गया। उस तो यहाँ पे हमें तीन चीज़ें याद रखनी है। सबसे पहले ये लार्जेस्ट डिवीज़न है एरिया वाइज, इसका हेडक्वार्टर जो है वो जबलपुर में है एंड डिंडोरी को 2012 में इसका पार्ट बनाया गया था। नेक्स्ट डिवीज़न जो है वो है सागर डिवीज़न। सागर डिवीज़न में आपको ये देखने को मिलेगा कि जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ पे वो सिक्स हैं। पहला है आपका सागर, दूसरा दमोह है, पन्ना है, छतरपुर है, टीकमगढ़ है और निवाड़ी है। टीकमगढ़ और निवाड़ी की जब मैं बात करती हूँ तो निवाड़ी जो है वो फर्स्ट अक्टूबर 2018 में एक नया डिस्ट्रिक्ट डिक्लेयर किया गया था। पहले टीकमगढ़ ही हुआ करता था। ये जो पूरा एरिया आप यहाँ पे ये जो एरिया आप यहाँ पे देख रहे हैं येलो ऑरेंज और ग्रीन में, ये एक हुआ करता था और टीकमगढ़ हुआ करता था। बाद में इसको डिस्ट्रीब्यूट करा, सेपरेट करके निवाड़ी में बना दिया गया। हाँ, एक चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि जो टीकमगढ़ हुआ करता था पहले, वो अपने इंडस्ट्रियल एरिया के लिए जाना जाता था, लेकिन अब वही चीज़ निवाड़ी में शिफ्ट हो चुकी है। तो जो इंडस्ट्रियल एडवांटेज था, जो प्रॉफिट हुआ करता था टीकमगढ़ को, जो मिलती थी इंपॉर्टेंस, अब वो निवाड़ी को मिलती है। इस पर्टिकुलर डिवीजन का जो हेडक्वार्टर है वो सागर में है। एंड अब जो हमारा लास्ट डिवीजन है और जो सबसे जिसे बोलना चाहिए रीसेंट डिवीजन है, वो है शहडोल डिवीजन। शहडोल डिवीजन में तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं आपकी। पहला है शहडोल, दूसरा है अनूपपुर और तीसरा है उमरिया। इन तीन डिस्ट्रिक्ट को बना के शहडोल बना है। पहले इसी डिस्ट्रिक्ट में जो है डिंडोरी भी हुआ करता था डिवीजन में, यहाँ पे है डिंडोरी, और ये पहले शहडोल का पार्ट हुआ करता था, पर लेटर ऑन इसको यहाँ से निकाल के जबलपुर में शिफ्ट किया गया एंड अल्टीमेटली यहाँ पे ये जो तीन आपको दिख रहे हैं यही अब शहडोल डिवीजन की डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इसका हेडक्वार्टर जो है वो शहडोल डिवीजन, शहडोल ही है। एंड ये रिसेंट है क्योंकि फोर्टीन ऑफ जून 2008 को इसको एस्टैब्लिश किया गया है। तो इस तरीके से हमारे ये टेन डिविजन्स और उनकी डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं वो हम डिस्कस करते हैं। अब हम देखते हैं कि सबसे बड़ा और सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है। तो जब मैं एरिया वाइज बात करूंगी तो लार्जेस्ट डिवीजन आपका जबलपुर है और स्मॉलेस्ट डिवीजन आपका चंबल डिवीजन है। एरिया के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। और जब हम पॉपुलेशन के हिसाब से बात करेंगे तो इंदौर डिवीजन जो है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड डिवीजन है और स्मॉलेस्ट जो है वो आपका शहडोल डिवीजन है। ये चीज़ें आपको याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि छोटे-छोटे से फैक्ट्स हैं पर कभी भी पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्मॉलेस्ट और largest district on the basis of area. Division था ये जो हमने अभी जबलपुर और चंबल डिविजन्स थे। अब हम डिस्ट्रिक्ट जब देखते हैं तो एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जो है वो छिंदवाड़ा है, जिसका जो एरिया है वो 11,815 स्क्वायर किलोमीटर्स है। Then सागर है, सागर का जो एरिया है वो है आपका one thousand two hundred and fifty two square kilometres, ten thousand two hundred and fifty two square kilometres. Then Shivpuri है जिसका एरिया है one thousand ten thousand and sixty six square kilometres. तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये जो एरिया है ये सबसे लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स है। अब जब मैं स्मॉलर डिस्ट्रिक्ट्स की बात करूंगी तो अभी जो न्यूली फॉर्म्ड डिस्ट्रिक्ट है जो है निवाड़ी, वो सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट है।
वह 1318 स्क्वायर किलोमीटर्स है। दतिया उसके बाद है। दतिया कौन से डिवीजन में आता है? ग्वालियर डिवीजन में। वो है two two thousand six hundred and ninety one square kilometres. और लास्ट जो है, जो थर्ड स्मॉलेस्ट है, वो है भोपाल, जो कि कैपिटल है, बट उसका एरिया है two thousand seven hundred and seventy two square kilometres. जब हम पॉपुलेशन वाइज बात करते हैं तो सबसे लार्जेस्ट है इंदौर, फिर है जबलपुर जो एरिया वाइज सबसे बड़ा है, एंड देन है सागर। स्मॉलेस्ट में निवाड़ी है, आगर मालवा है और हरदा है। तो ये चीज़ें हमें याद रखनी है। जनरली आपसे पूछा जाता है कि लार्जेस्ट कौन सा है, स्मॉलेस्ट कौन सा है, पर कभी-कभी सेकंड स्मॉलेस्ट या सेकंड लार्जेस्ट भी पूछा जा सकता है। तो it that is why it is important कि हम ये चीज़ें जो हैं वो याद रखें। तो इसके साथ जो है आज की क्लास मैं वाइंड अप करती हूँ। आपको बहुत ही सिंपल सी क्लास थी और बहुत ही सिंपल सी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान रखनी होती हैं। छोटे-छोटे फैक्ट्स एंड फिगर्स जो हैं वो पूछ लिया जाते हैं कई बार। तो ये सारी चीज़ें मैं एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से लेकर आई थी कि जो इम्पोर्टेंट है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊं। आई होप कि आपको मेरी क्लास आज की पसंद आई होगी। इन केस अगर कोई डाउट है, कोई आपको लगता है कि कोई चीज़ क्लियर नहीं हुई है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। And if you like the video, please turn the black thumb blue and please share the video. And जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, रिलेटिव्स के साथ शेयर करें, जिससे जो बेनिफिट है वो हम और लोगों तक पहुंचा सकें। एंड नेक्स्ट क्लास में फिर हम मिलते हैं। Till then take care, study well and be safe. Bye bye.